लुटेरी बीवी। नीता का परिवार उसकी शादी कराना चाहता है, पर नीता को अपने बॉयफ्रेंड से ही शादी करनी होती है, जिसके लिए परिवार तैयार नहीं होता। इन्हीं सब उलझनों के बीच नीता के पापा उसकी मर्जी के खिलाफ राघव और नीता की शादी करा देते हैं। शादी ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੀ ਦੇਖਦੀ ਆਂ ਇਹ परिवार खुश ਕਿਵੇਂ ਰਹਿੰਦਾ है। अपने गुस्से के चलते नीता शादी के अगले ही दिन से परिवार में सबको उल्टे जवाब देना, किसी की कोई बात ना सुनना और अपने मन मुताबिक रहना शुरू कर देती है, जिससे घर में सबको दिक्कत होती है, लेकिन नीता को कोई कुछ नहीं बोलता। एक दिन सास नीता के पास आती है। बहू, की गल? तुसी किवे नाल या किसी गल से नाराज हो? ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਫਿਕਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਠੀਕ ਹਾਂ। ऐसा बोल नीता वहां से चली जाती है, पर सास की बात उसके मन में रह जाती है। शादी के अगले दिन से ही ਮੈਂ ਸਭ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਔਖਾ ਬਿਹੇਵ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇੰਨੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ? ਮਾਂ ਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਐਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸੋਚਦੀ ਆ कि एक ना एक दिन ਤੁਹਾਡਾ गुस्सा भी खत्म हो जाऊगा। यह ਕਦੇ नहीं हो सकता। इससे पहले राघव कुछ बोलता, नीता का मोबाइल बजने लगता है, जिस पर राघव वहां से चला जाता है और नीता फोन पर बात करने लगती है। जिसके बाद अगले दिन से नीता की जैसे ही आत्मा बदल गई हो, वो बिना किसी के बोले घर के सारे काम कर देती है। उसकी ऐसी काया पलट देख राघव और उसकी माँ हैरान रह जाते हैं। बहू, तबीयत शबियत ता ठीक सी? तबीयत छੱਡੋ ਮਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆ ਇਸ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਹਿਲ ਗਿਆ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਠੀਕ ਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਵੀ। ਬਸ ਅੱਜ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਠੁਕਰਾ ਰਹੀ ਸੀ। नीता की बात सुनकर सब बहुत खुश होते हैं और अब नीता सास की सेवा से लेकर पति की हर बात मानने लगती है, जिसकी वजह से कुछ ही समय में घर की सारी भाग दौड़ उसके हाथों में आ जाती है। उसी के साथ सास और राघव भी हर काम के लिए नीता पर ही डिपेंड हो जाते हैं। नीता, मेरा लैपटॉप कित्थे आ? बहू, मेरी दवाइयां। अब नीता अच्छी पत्नी और सर्वगुण संपन्न बहू बन गई होती है और इसी तरह विश्वास जीतते हुए एक दिन तिजोरी की चाबियां भी उसके हाथ में आ जाती है। ऐ हुई ना गल, हुन आएगा जिंदगी विच स्वाद।
तिजोरी की चाबियां हाथ में आते ही नीता एक रात सास और पति के सोते ही सारे गहने और कैश लेकर घर छोड़ अपने बॉयफ्रेंड के पास चली जाती है। रवि, मैं आ गई, अब सानू कोई अलग नहीं कर सकता। ते वेख, मैं सारी ज्वेलरी ते कैश भी साथ ले आई। नीता की ये बात सुनकर रवि खुश हो जाता है और वो दोनों साथ रहने लगते हैं, जिसमें नीता पूरा समय काम करती है तो रवि उसके लाए पैसों पर ऐश करता रहता है। मैं तेरे तो प्यार कर दिया ता करके ससुराल छड़ाई, और एक तू आ जो पैसों दे आगे कुछ भी नहीं देखदा।
ओ महारानी, अपने काम तो काम रख, मेरे ते जुबान लड़ान दी जरूरत नहीं, वरना इस घर तो बाहर कर देना है। ऐ मेरा घरा, तेरा ससुराल नहीं, जिवे मन किया रहली, इथे रहन लाई हाथ चला जुबान नहीं।
रवि की बातें सुन नीता के सिर पर जैसे आसमान ही टूट जाता है।
एक तेरे करके मैंने अपने मां पियो नाल उस भले चंगे ससुराल नूं भी धोखा दित्ता, ते तू छੱਡ परे, मेरी ही गलती आ जे ਅੱਖਾਂ ਉੱਤੇ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਪਰਦਾ ਡਾਲ ਉਸ ਦਿਨ ਫੋਨ ਤੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ। ਜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੀ ਹੋਣੀ ਸੀ।
ਇਹ ਭਾਸ਼ਣ ਉਨਾ ਦਿਓ ਜਿਸ ਤੇ ਇਸਕਾ ਫਰਕ ਪੜੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੌਟੰਕੀ ਨਹੀਂ।
रवि वहां से चला जाता है और नीता रोती पछताती वहीं बैठ जाती है।
ਹਾਏ ਰੱਬਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ? ਉਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਘਰ ਛੋੜਾ, ਨਾਲ ਚੋਰੀ ਵੀ ਕੀ, ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰੂਗਾ।
घर कैसे वापस जाए इसी डर से नीता रवि का घर छोड़ नहीं सकती। इसी तरह दिन बीतते हैं और उन्हीं के साथ हालात बद से बदतर होते जाते हैं। अब रवि पैसों और अपनी मनमानी के लिए नीता के साथ मारपीट भी शुरू कर देता है, जिससे परेशान होकर एक दिन नीता उसे छोड़ अपने ससुराल वापस आ जाती है, जिसे वहां देख राघव गुस्से से लाल हो जाता है।
हुन इथे की लेना आया? हमारी जिंदगी के साथ घर ता तू पहले ही बर्बाद कर गई सी।
जान दिया, मेरी गलती माफी लायक नहीं। मैं कमली सी, उस ढोंगी नु सच्चा प्यार ते इस सच्चे प्यार नु बोझ समझती बैठी। मैनू माफ कर दो।
जे मेरी नूह रानी समझ गई आ कि उस तो गलती हुई आ, फिर किस बात का रुसना मनाना? केड़ी नूह रानी? रानी बोलन जोगा इसने केड़े झंडे गाड़ दिए? माँ याद कर।
ਤੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਚੋਰੀ ਕਰ ਬਹੂ ਤੇ ਪਤਨੀ ਸਭ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੋੜ ਭਾਗ ਗਈ ਸੀ। ਔਰ ਫਿਰ ਕੀ, ਮਾਨ ਤਾਂ ਰਹੀ ਆ, ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਤਾਂ ਰੱਬ ਵੀ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤੇ ਤੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਆ। ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ, ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਹੀ ਆ, ਇਹ ਦੁਬਾਰਾ ਕਦੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ। ਇਸ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਹੀ ਭਰੋਸਾ ਕਰ ਲੈ। ਠੀਕ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਲੱਗੇ, ਪਰ ਇਸੇ ਬੋਲ ਦੇਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਨਾ ਰੱਖੇ।
ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਹੋਗੇ।
अब सास हर रोज राघव को मनाने की कोई ना कोई नई तिगड़म बताकर नीता को उसके पास भेजती रहती है, जिससे कुछ समय बाद नीता का पछतावा और कोशिशें देखकर राघव भी उसे माफ कर देता है।